जय हिंद किसान दोस्तों, स्वागत है आपका युवा किसान एमपी यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, अगर आप tarbuj ki kheti करते हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस समय देखा जा रहा है कि तरबूज में इल्लियाँ बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लग चुकी हैं, जो फल को ख़राब करती है, फल को चितकाबरा करती है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ फल को बेकार कर देती है, चितकाबरा सफ़ेद कर देती है, उसकी चमक शाइनिंग को ख़त्म कर देती है, जिससे किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। किसान तरबूज को अगर मार्केट में ले जाएंगे तो मार्केट में उसका बहुत ही कम रेट मिलने वाला है, क्योंकि तरबूज बेकार हो चुका है। तो इन सारी समस्याओं के रोकथाम के लिए हमें इल्लियों के रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए? जो किसान साथी सोचते हैं कि इल्लियाँ सिर्फ तरबूज के पत्तों पर लगी है, ऐसा नहीं है। देख सकते हैं आप, फल पर भी यहाँ इल्लियाँ लगती है, इस प्रकार इल्लियाँ लगती है। अगर आपको नहीं पता है तो देख ले और आपके खेत में जाकर देखें कि अगर यहाँ इल्लियाँ ऐसे तरबूज आपको दिखाई दे रहे हैं तो उसमें हंड्रेड परसेंट है कि आपके तरबूज की फसल में इल्ली लग चुकी है। तो किसान साथियों, इसकी रोकथाम के लिए हम बहुत ही अच्छी दवाई के बारे में बात करने वाले हैं। तो किसान साथियों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। यहाँ पर आपको खेतीबाड़ी से संबंधित सारी महत्वपूर्ण जानकारी सारी समय पर मिलती रहती है। आज हम तो हम बात करने वाले हैं तरबूज में इल्लियों के लिए। तरबूज में इल्लियों के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट देने वाली दवाई है सिजेंटा की ampligo. सिजेंटा की ampligo यहाँ तरबूज में इल्ली के लिए बहुत ही अच्छे और फास्ट रिजल्ट देने वाली दवाई है, जो अभी आपको मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। यह सिजेंटा कंपनी की है। यह सभी प्रकार की इल्लियों को आपको मारती है। तो किसान साथ, इसके डोज की बात करें तो यह इसका लगभग 80 से 90 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका आपको स्प्रे करना चाहिए। लगभग 150 से 200 लीटर पानी में मिला करके आपको प्रति एकड़ 70 से 80 एम एल मिलाकर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यह सभी प्रकार के सेकंड पेस्ट को मारती है और आपके तरबूज को बिल्कुल सुरक्षित रखती है। इसका उपयोग लगभग आप एक ही बार करें, क्योंकि एक ही बार में यह सभी प्रकार की इल्लियों को ख़त्म कर देती है और तरबूज की फसल जो होती है बहुत ही कम समय में पकने वाली होती है। जब आपके तरबूज की साइज़ बनने लग गई हो आपको, तभी यहाँ पर इसका उपयोग करना चाहिए, क्योंकि इससे पहले तो आप छोटी-मोटी कोई सी भी दवाई का उपयोग करेंगे तो इल्लियाँ ख़त्म हो जाएगी। ठीक है किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। यहाँ पर आपको खेतीबाड़ी से संबंधित सारी जानकारी समय पर मिलती रहती है।